नमस्कार दोस्तों इंद्राश रसोई में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे मलाई ब्रेड टोस्ट यह खाने में बहुत ही तैस्ती लगता है और बिना तेल और घी वटर के कुछी मिंटों में तैयार हो जाती है इसके लिए हमें चाहिए शिम्ला मिर्च प्याज धनिया हरी मिर्ची पत्तागोबी कॉर्ण इनको हमने पहले वाइल करके रखा है और सभी सब्जियों को बारिक काट लिया है काली मिर्च नमाख चिली फ्लेक्स और इगेनो मलाई और ब्रेड आए हम इसकी टॉपिक तैयार करते हैं इसके लिए लेंगे हम पॉर्ण सब्जी आप अपने साथ से जितनी ज्यादा या कम चाहिए और से साथ से ले सकते हैं पत्तागोबी प्याज फ्रेश मलाई लें इसको अच्छे से मेक्स करने बेलें इसको अच्छे से मेक्स करने बेलें। देखेंगे जरुरत लगेगी तो और मलाई डालाएं गे इसमें थोड़ी और मलाई डालेंगे, इसमें मलाई थोड़ी जादा चाहिए, इसलिए के इसमें कोई बटार और कोई घी किसी का भी इस्तमाल नहीं होगा है, इसमें डालेंगे थोड़ी काली मिर्च, नमक स्वाद अनुसार, हरी मिर्ची, और हरा धनिया, इन सब को मिक्स कर लेंगे, यह हमारी टापिंग बनके तयार हो गई है, इसे हम ब्रेट पर लगाएंगे, इस तरह से पूरी ब्रेट पर टापिंग फेला लेंगे, इसी तरह से सारी ब्रेट को तयार कर लेंगे, तब आप पेन ले ले और इसको मद्य आज पर गरम होने दे, थोड़ा गरम हो गया है, अब इसे ब्रेट को, अब ब्रेट को इस तरह पूल्टी करकर लेंगे, इसको ऐसे प्रेस कर लेंगे, मद्य आची रहने देंगे, थोड़े दर इसको ऐसे ही सिखने देंगे, पलटेंगे नहीं, इसको अब हम पलट लेते हैं, देखें, पूरा इस छोड़ा मसाला आल इसको तो अधो दे लेंगे, थोड़े इस पड़ी आज की शोड़ूद को ताके निच particulier करर स्च लेते हैं, अब ये शिक्कर तयार हो गया है, पीछे से भी एसा कड़क क्रिस्पी हो गया है, अब इसको प्लेट में निकाल देंगे, अब इसको इस तरह से कट करनें, इसको सर्व करें, इसके उपर चिली फ्लेक्स डालें, और और अगेन डालें,